शारुक खान और उनकी बेटी सुहाना ने एक्ट किया एक साथ इंडियन फिल्म इंडास्ट्री के कही बड़े नामों के साथ काम करने के बाद अब बारी आ गई है एसार के करियर की सबसे स्पेशल प्रोजेक्ट की उन्होंने कही मासिव बजट फिल्म्स में काम किया है जो आइकॉनिक बन गई लेकिन आज रिलीज हुई उनकी एक एड है उनके करियर की सबसे स्पेशल पीस ओफ आक्टिंग लेकिन ऐसा क्यू चलिए जानते है दरसल इस एड की खास बात ये है कि ये ना सिर्फ एसार के के बेटे की क्लोटिंग लाइन के लिए है लेकिन इसे डाइरेक्ट किया खुद उनके बड़े बेटे आर्यन खान ने और इसमें उनके साथ फीचर हुई है उनकी बेटे सुहाना खान जी हाँ एक ही आड में एसार के ने अपने दोनों बच्चों के साथ मिलकर काम किया ऐसे में ये आड आइकॉनिक तो होगी ही ना आपको याद दिला दे कि पिछले साल भी आर्यन की ब्रैंड आड में एसार के फीचर हुए थे और इस पार भी उनकी सेकंड कलेक्शन के बढ़ा दिया है और सिर्फ ओडियन्स ही नहीं बलकि परिवार वाले भी इस एड को लेकर काफी खुश है आर्यन ने इस एड को पोस्ट करते हुए लिखा दे कुलाब यू नो यू नीड़ बट एवरी गुद स्टोरी डिजर्व से सीक्वल और एसार के ने भी कल स्टे के आवसर पर अपनी बेटी के साथ स्क्रीन शेयर करना मेरे लिए बहुत खुशी की बात है और अफकोर्स मेरा बड़ा बेटा भी अच्छा डायरेक्शन करता है आई लव यू बोथ एड में आर्यन ने काफी क्रियेटिव तरीके से अनौंस किया कि उनका करने वाला है और इसमें डिजनी को रिप्रेजेंट किया सुहाना खान ने पिछले साल जब से आर्यन की क्लोटिंग लाइन रिलीज की गई है तब से एसार के है इस ब्राइंड की फेस और इस डिसिजन के बारे में बात करते हुए आर्यन ने अपने रीसेंग जी क्यू इं जिस वज़े से जब हम साथ आते हैं तो एक अच्छा बैलेंस बनता है और हमारी ब्राइंड एज 10 से लेकर 870 तक सबको रेलेवेंट लगती है इस आड के बाद हम फिर कब देखने वाले हैं एसार के को उनके बच्चों के साथ कोलाबरेट करते हुए चलिए जानते हैं आन सूत्रों के मताबिक इसकी अफिशल अनांस्मेंट भी जल ही की जाएगी और आर्यन की डेब्यू सीरीज स्टाइडम पर भी काम चल रहा है जो एसार के की लाइफ से इंस्पायर्ड है और रिपोर्टेडली एसार की भी उस सीरीज में एक कैम्यो करने वाले है और इसे प्र में के बाद एसार की आबेज आने वाले साल में अपने बच्चों के साथ बॉक्स आफिस पर राच करेंगे बॉलिवुद की लेटेस्ट न्यूस और अपडेट सबसे पहले सुनने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें